दोस्तों, मैं आपके साथ टॉप फाइव multibagger stocks आज दिखाऊंगा, जिसमें आप आप अगर इंटरेस्टेड हो, अगर आपको लगे कि इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए तो आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। पहला है एपोटेक्स इंडस्ट्री। एपोटेक्स इंडस्ट्री जो है वो एक केमिकल का कंपनी है, जिसका देखिए वो वन डे में zero point two percent growth है, वन वीक में पाँच परसेंट के अप्रोक्स भागा है, एक महीने में ये डाउन चल रहा है चार परसेंट। एक साल की देखा जाए तो तीस परसेंट इसका रिटर्न है, पाँच साल में ये एक सौ इकतालीस परसेंट का रिटर्न है। और ऑल टाइम की बात किया जाए तो ये ग्यारह हज़ार सोलह गुना भागा है। ऑल टाइम हाई की बात करें तो ये छः बावन वीक हाई की बात करें तो ये छः सौ उनासी रुपये तक गया था, बावन वीक लो तीन सौ आठ रुपये पर है। अभी ये शेयर आपको चार सौ अड़सठ रुपये की मिल रही है। फंडामेंटल्स की बात करें तो इसमें चौबीस सौ छब्बीस करोड़ का इसका मार्केट कैप है, आर ओ सी अट्ठाईस पॉइंट वन सेवन का, A P S earning per share जो है बाईस दशमलव नौ नौ का है, डिविडेंट ये one point zero seven percent की दे रही है। बुक वैल्यू की बात करें तो पचासी पॉइंट सत्तासी है, फेस वैल्यू इसकी दो है। डेप्थ to equity equity ratio point zero two three two का है, industry P twelve point nine nine का है, P V ratio six point nine का है, पी ई रेशियो इसका ट्वेंटी पॉइंट थर्टी सिक्स है। अब बात करें फाइनेंशियल की तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर इसका रिजल्ट देखा जाए तो सितंबर दो, दो हज़ार इक्कीस में जो है वो दो सौ तिहत्तर करोड़ तैंतालीस करोड़ का रेवेन्यू जनरेट हुआ था। दिसंबर 2021 में दो सौ इक्यावन करोड़ का, मार्च 2022 में 277 करोड़ का, जून 2022 में 306 करोड़ का और सितंबर 2022 में ये डाउन हो गया। तो ओवरऑल ट्रेंड देखा जाए तो इसका क्वार्टरली सही है। ईयरली की बात की जाए तो अठारह में पाँच सौ अड़तीस करोड़, छः सौ छब्बीस, चार सौ छियानवे, पाँच सौ इकतालीस और अभी टॉप पीक पर जाके ये ईयरली के हिसाब से रिवेन्यू नौ सौ सत्तावन करोड़। प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट भी ऐसे ही बढ़ते जा रहा है, नेट ग्रोथ भी बढ़ रहा है। अब आते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न पे। तो शेयर होल्डिंग होल्डिंग पैटर्न पे देखा जाए तो प्रमोटर जो फिफ्टी एट परसेंट है, retail investor forty percent, foreign invest institution भी इसमें एक परसेंट की हिस्सेदारी पर आ गए हैं, mutual fund point zero point one percent और domestic institution point one percent पे। चलिए आते हैं दूसरे स्टॉक की बात करते हैं।
दूसरा स्टॉक आपका आपका है साइबर वर्थ सिस्टम्स। इसकी बात करें तो ये IT service जो है वो एक स्मॉल कैप कंपनी की हो है ये। और इसकी बात करें तो वन वीक में वन परसेंट रिटर्न दिया है, वन मंथ में ये दिया है डाउन है पाँच परसेंट, एक एक साल की बात करें तो चालीस परसेंट डाउन है, पाँच साल की बात करें तो पाँच साल में ये साठ परसेंट बना के दिया है। ओवरऑल बात की जाए तो ये सात सौ तैंतीस। मार्केट कैप इसका जो है तीन सौ छिहत्तर करोड़ का है, आर ओ ई सत्रह। अगर रिवेन्यू जनरेट की बात करें तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर रिवेन्यू इसका कुछ खास नहीं है, लेकिन ठीक ठाक चल रहा है, ये मान के चल सकते हैं। प्रॉफिट भी इसका कुछ खास नहीं है, नेट ग्रोथ जो है वो बढ़ रहा है, इस हिसाब से कह सकते हैं कि आगे ये ग्रोथ करेगी कंपनी। छिहत्तर करोड़ तिरासी चौरानवे एक सौ पंद्रह एक सौ अड़तीस करोड़ का है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो रिटेल कैटेगरी में ये sixty three percent, promoter thirty five percent पे है, फॉरेन इंडस्ट्री में भी है। अब आते हैं तीसरे कंपनी, अपनी तीसरी कंपनी जो है वो है आर सिस्टम इंटरनेशनल, ये भी IT sector की कंपनी है। इसकी बात की, की जाए तो वन ईयर में जो है ये ट्वेंटी फोर परसेंट डाउन चल रहा है। फाइव ईयर की बात करें तो four forty one point nine four percent का रेवेन्यू जनरेट करके दिया है। ओवर ऑल टाइम की बात करें तो सात सौ छियासी परसेंट का रिटर्न दिया है। बावन वीक लो जो है वन एट्टी एट का है और बावन वीक हाई की बात करें थ्री फिफ्टी फोर का। मार्केट कैप इसका twenty nine hundred eighty nine crore का है। आर ओ ई इसका थर्टी वन का, earning per share eleven पर eleven point zero eight percent, dividend three point four eight eight four, book value भी ठीक है इसका, फेस वैल्यू भी ठीक है। अब फाइनेंशियल की बात करें तो फाइनेंशियली भी कंपनी बहुत अच्छा है। इक्कीस में तीन सौ छः करोड़ का क्वार्टरली जनरेट किया था, ये अच्छी जा रही है। अर्निंग भी इसकी अच्छी है, प्रॉफिट की बात करें तो भी अच्छी है, नेट ग्रोथ भी सही है, शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो वो भी अच्छी है, अच्छी नहीं काफ़ी अच्छी इसको बोल सकते हैं। अब आते हैं तेजस नेटवर्क की बात करें, ये बहुत अच्छी कंपनी तेजस नेटवर्क नेटवर्क है, इसके चलन बहुत अच्छा है। अभी सात वन वीक की बात करें तो सेवन परसेंट ग्रोथ आया है, वन मंथ में four percent six percent down है। वन ईयर की बात की जाए तो फोर्टी वन परसेंट ग्रोथ किया है। फाइव ईयर में ये फोर्टी थ्री परसेंट का रिवेन्यू जनरेट करके दिया है और ऑल टाइम 135 परसेंट का ग्रोथ पे ये चल रही है। बावन वीक लो की बात करें तो वन थ्री सिक्सटी और बावन वीक हाई सेवन सेवेंटी थ्री तक ये गया था। फंडामेंट मार्केट कैप की बात करें तो ये नौ हज़ार अप्रॉक्स दस हज़ार करोड़ की कंपनी की है ये। और फाइनेंशियल की बात करें तो रेवेन्यू उतना खास नहीं जनरेट किया है अभी, लेकिन ये कंपनी आगे जाकर बहुत काम अच्छी काम करेगी। अब आते हैं Onward technology. Onward technology IT service की भी कंपनी है। वन वीक की बात करें तो वन परसेंट डाउन चल रहा है, वन मंथ में टेन परसेंट डाउन चल रहा है, वन ईयर में वन परसेंट का ग्रोथ दिया है, फाइव ईयर में वन ट्वेंटी परसेंट का ग्रोथ दिया है और इस ऑल टाइम की बात करें तो वन थाउजेंड परसेंट का रिटर्न दिया है बना के ये कंपनी। बावन वीक लो की बात करें तो टू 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 दो सौ बाईस रुपये बावन वीक लो से चार सौ उनतीस रुपये तक गया था। अब आते हैं इसके मार्केट कैप की बात करें तो 680 करोड़ की मार्केट कैप है, आर ओ सी नाइनटीन, ये सब सही है। इनका फाइनेंशियल भी देखें तो ओवरऑल सब कुछ इनका सही जा रहा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न भी इनका अच्छा है, रिटेल 54 परसेंट, प्रमोटर 45 परसेंट। इस प्रकार हमने आपको पाँच शेयर बताया जो कि इस दोस्तों ये पाँच शेयर जो है आपको मल्टीबर multibagger रिटर्न बना के दे सकता है। अगर इसमें आप ग्रोथ की बात करें तो पाँच साल के लिए कम से कम इन्वेस्ट करके रखते हैं तो आपके पैसे को तीन से चार गुना बना के दे सकता है। और दोस्तों इसमें पैसा इन्वेस्ट करने से पहले आप पहले आप सोच विचार लें, आपको जब सही लगे तब इनमें इन्वेस्ट करें, ऐसे इन्वेस्ट ना करें।